आखिर अमेर्का के राष्ट्रपती जो बाइडन जाते जाते भारत को बहुत बड़े जाल में फसा गए भारत फिलहाल अमेर्का के बहुत बड़े सड़यंत्र का सिकार बन चुका है जैसा कि हमने आपको कुछ दिन पहले अपने एक पुराने वीडियो में बताया था कि ट्रम्प तो जनवरी से सत्ता संभालेंगे लेकिन उससे पहले जो बाइडन भारत को कानून और कागजों के बीच में उलजाना चाहते हैं जो बाइडन अपने बचे हुए कुछ दिनों में बहुत कुछ बुरा कर रहे हैं जैसे कि जो बाइडन ने यूक्रेन को लंबी दूरी के मिसाइलों की मंजूरी दे दी भारत के कुछ कमपनियों और कुछ व्यक्तियों पे पाबंदियां भी लगा दी लेकिन जो बाइडन यहीं पर नहीं रुके और अब जो बाइडन ने जाते जाते भारत के राजनिती में अडानी के नाम का बहुत बड़ा बम फोड गए अडानी से जुडी खबर तो आपको पता होगी लेकिन सवाल है कि आखिर पूरा अमेरिका अडानी के पीछे ही क्यों पड़ा है हाला कि हमारे देश के अंदर हमारा विपक्ष इसका राजनितिक फैदा उठाना चाहता है लेकिन पूरा अमेरिका भारत के एक बड़े और दिगज कमपनी को बरबाद करने के पीछे पड़ा है इस बात की चिंता हमारे विपक्ष को नहीं है पहले हिंडन बर्ग ने जूठी खबरों से अडानी के कमपनियों के सियर को गिराया बाद में वह खबर जूठी साबित हुई फिर इसी हिंडन बर्ग ने भारत के पूरे स्टोक मार्केट को गिराने का प्रयास किया लेकिन हिंडन बर्ग को सफलता नहीं मिली और जब हिंडन बर्ग की कोशिस बेकार हो गई तो अब अमेरकी कोट के अंदर आरोप लगा कर अडानी को बरबाद करने की कोशिस की जा रही है अब सवाल है कि अडानी को लेकर सारी दिक्कत अमेरका में ही क्यों है तो यहाँ पर बता दे कि पिछले ही साल अमेरिका के ही थिंखर्ण ओंक ने यह दावा किया था कि भारत के अडानी डिफेंस कंपनियों के अंदर अमेरिका के दिगज और बड़े डिफेंस कंपनियों को तककर देने की छमता है अडानी डिफेंस भारत के सपलाई चैन और कनेक्टिविटी को मिडलिस्ट एसिया से लेकर अफरिका तक बहुत तेजी से मजबूत कर रहा है अडानी डिफेंस ने एसिया के सबसे बड़े गोला बारूद के उत्पादन का वी निर्माड केंद्र इस्थापित किया जिससे की रक्षा उत्पादन के छेत्र में भारत की इस्थिती मजबूत हुई अडानी डिफेंस ने भारतिय सेना के लिए समय से पहले 1000 किलोग्राम के बमों का निर्माड करके दिया और सबसे जरूरी बात की अडानी ग्रूप ने निवेस हासिल करने के मामले में अमेर्की कम्पनियों को टक कर दी जिससे की अमेर्का घबराने लगा ऐसे में अमेरका लंबे समय से अडानी के पीछे पड़ा है भारत में पहले से ही अडानी को लेकर राजनिती गर्म है ऐसे में अमेरका ने इसका फाइदा उठाया हाला कि अडानी पर लगे आरोप सच है या जूठे यह तो समय आने पर ही पता चलेगा लेकिन अमेरकी कमपनियों को टकर देने वाली भारत की एक कमपनी बरबाद हो रही है